साल 2012 में इस महिला ने राहुल गांदी को अपना सोशल कैमपेंड को मजबूत करने की सला दी थी लेकिन राहुल गांदी ने इस पर गौर नहीं किया और यही कारण था कि कई राच्यों से कॉंग्रेस का सफाया हो रहा था मगर साल 2021 में राहुल गांदी ने इस महिला से फिर से मुलाकात की और जिसके बाद लोगों के सामने एक नए राहुल गांदी है जिसे आब जन्नाय का नाम दिया जा रहा है यह महिला कोई और नहीं बलके स्टेफनी कटर है जुनके बारे में कहा जाता है कि इन्हों ने जिसके लिए भी चुनावी रणनिती बनाई है वो या तो राश्ट्रपती बना है या फिर प्रधान मंत्री स्टेफनी कटर राहुल गांदी की बेहत करीबी मानी जाती है और कुछी देर की मुलाकात में स्टेफनी कटर ने राहुल गांदी की उस कमजोरी को समझ लिया था जिसे बढ़े-बड़े रणितिकार समझने SPե में देर लगा दिये जिस राहुल गांदी की भाशन पर मजाक और धिंव्याट होती है अब राहुल गांदी धार्मीक होने के स साथ एक ऐसे निता के रूप में लोगों के सामने आ रहे हैं जो कि मैदान में उतर कर आम जन की समस्याओं को तो सुनी रहा है और तो और अब लोग उन्हें गरीबों किसानों और विरजगार युवाओं का मसीहा भी बोल रहें खबरों के माने तो स्टेफनी कटर ने अपनी रणनिती से बराक उबामा सहीत बड़े-बड़े निताओं को रास्टपती और प्रधान मंतरी जैसे उच्छपत पर आसीन करवाया है और अब वो रहुल गांदी की रणनितिकार है रहुल गांदी को लेकर भी ये कहा चारा है क अब वो दिन दूर नहीं जब रहुल गांदी देश के प्रधान मंतरी बनेंगे आकर कैसे मुलाकात हुई रहुल गांदी के स्टेफनी कटर से और क्या था वो मूल मंतर जिसे स्टेफनी ने रहुल गांदी को दिया था जिसके बाद रहुल गांदी ने खुद को खत्म करक लेकिन उससे पहले नमश्कार दोस्तों मेरा नाम शिखा है और आज आपको उस महिला के बारे में बताएंगे जिन्होंने राहुल गांदी के इमिज बदलने में महतवपूर भूमी का निभाई है तो चलिए देना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं उनकी रणिदिकार स्टेफनी कटर हित्य करती हैं यही कारण है कि भारत चोड़ो यात्रा के बाद लोगों के सामने जो नए राहुल गांदी आए और जो उनकी अलग इमिज जनता के सामने बनी उसकी वज़ग कही न कहीं स्टेफनी ही मानी जा रही है दरसल साल 2014 की लोग सभा चुनाओं के ब इस चुनाओं में तो दिल्ली में कॉंग्रेस का पूरी तरीके से सफाया हो गया था सत्तर विधानसवा सीटों में से एक पर भी कॉंग्रेस जीत हासिन नहीं कर पाई थी साल 2016 में भी असम केरल पंडुचेरी तमिलाडू और पश्चे मंगाल में चुनाओं हुए थे जिसम शामिल थे कॉंग्रेस ने हिमाचल और मड़िपूर में सत्ता अगवाद गोवा में तो सबसे बड़ी पार्टी होने के बावजूस सरकार कॉंग्रेस नहीं बना सकी साल 2018 में मार्च में तिप्रा, नागलेंड, मिजोरम और मेगाले में चुनाओं हुए जिसमें कॉंग्रेस ने एक भी राच में जीत हासिल नहीं कर पाई साल 2021 में पांच राचों में चुनाओं हुए जिसमें कॉंग्रेस एक सीट जीती और चार हारी साल 2022 में पांच राज्यों में फिर चुना हुआ जिसमें कॉंग्रेस सब सीटे हार गई उत्तरप्रदेश, बंजाब, उत्राखंड, मड़िपूर और गोव में विधान सबाद चुना हुए थे 1950 के बाद पहली बार ऐसा था जब कॉंग्रेस यूपी की सभी सीटों पर उत्री थी लेकिन मात्र दो सीटों पर ही जीत हासिल कर सकी थी बाकी सभी राज्यों में भी कॉंग्रेस की हालत खराब हो गई थी पंजाब में कॉंग्रेस अपनी सत्ता नहीं बचा सकी और 18 सीटों पर आकर सिमट गई जिसके बाद कॉंग्रेस का अस्तित भी मानो खत्म हो रहा था एक बड़ी पार्टी इस तरीके से खत्म हो रही थी मानो की शेर बाजार का ग्राफ गिर रहा हो लेकिन साल 2024 की नतीजों ने कॉंग्रेस के गिरते ग्राफ को फिर से उठाया सूत्रों के हवाले से खाबर आई कि कॉंग्रेस के ग्राफ को बढ़ाने में पूरा हाथ स्टेपनी कटर का रहा दरसल आज से तक्रीबन 13 साल पहले स्टेपनी कटर और रहुल गांदी की मुलाकात हुई स्टेपनी वर्ष 2012 में अमेरिका के पुर्व राजपती बाराक ओबामा की डिप्टी केमपेंड मनेजर थी उसी साल यानि 2012 में स्टेपनी भारत यात्रा पर थी स्टेपनी जब भारत यात्रा पर थी तब उसी समय उनकी मुलाकात राहुल गांदी से हुई थी रिपोर्ट्स के मुताबिक स्टेपनी ने तब राहुल को अपने सोशल मीडिया केमपेंड पर जोड देनी की सला दी थी लेकिन उस समय स्टेपनी के इन बातों पर बिलकुल गौर्ड नहीं किया गया था इसके बाद साल 2021 में जब राहुल गांदी और स्टेपनी कटर की दुबारा मुलाकात हुई तो स्टेपनी ने राहुल को एक सला दी थी उन्हेंने कहा था कि हर व्यक्ति को खुश करने की आप कोशिश ना करें आप अपना एक स्टेंड रखें और उस पर काइम रहें यही कारण है कि जब राहुल गांदी ने साल 2022 में भारत जोड़ यात्रा यानि आंदोलन शुरू किया तो किसी ने भी यह नहीं सोचा था कि राहुल गांदी अपनी एक यात्रा पूरी कर पाएंगे इस यात्रा के बाद से ही राहुल गांदी एक नई राहुल गांदी के रूप में लोगों के सामने नजर आये थे इस यात्रा के बाद लोग अब राहुल गांदी को जानने लगे थे राहुल गांदी हमेशा से इस पर विरोत करते दिखाई दिये हैं स्टेफनी कटर राहुल की बेहत करीबियों में से एक है बता दे कि स्टेफनी अमेरिका की एक प्रतिष्ठित राजनितिक रनितिकार है जो कि कई प्रमुक अमेर्की राजनिताओं के लिए काम भी कर चुकी है। उन्होंने साल 2012 में बराक उबामा के पुनव चुनाओ अभियान की भी रणनिती त्यार की थी, जिसे खूब जादा सराहा गया था। रिपोर्ट्स के अंसार स्टेफनी कटर को राहूल गांदी की टीम में शामिल किया गया, ताकि उनकी राजनितिक छवी को फिर से उभारा जा सके। राहूल गांदी को एक नए दृष्टी कोर्ट से प्रस्तुत करने की रणनिती बनाना और उनकी समवादों में सुधार लाना कटर की ही जिम्मदारी थी। पिछले कुछ समय से राहूल गांदी की राजनिती में एक नया आत्म विश्वास और स्पष्टिता देखने को आपको मिल सकती है। उनके सोशल मीडिया भाशनों और साच्छतकारों में किये गए बदलाओं में स्टेफनी कटर की रणनिती का प्रभाव स्पष्ट रूफ से देखा जा सकता है। राहुल गांदी की लोग प्रेता में जो व्रिदी देखने को मिल रही है। उसमें स्टेफनी कटर की रणनिती का एहम योगदान माना जा रहा है। हाला कि यह कहना जल्दबाजी होगी कि यह परिवर्तन भारती राजनिती में कितनी दूर तक जाएगा। लेकिन इसपस्ट है कि उनके नए दृष्टी कोड ने कई लोगों का ध्यान उनकी तरफ आकशित क्या है। राहुल गांदी की नए राजनितिक छवी और उसमें सेफनी कटर के योगदान पर आप क्या कहना चाहेंगे। आप मुझे कमेंट करकर जरूर बताएगा मेरा नाम शिखा है और आप यूथ निशन देख रहे हैं धन्यवाद।